hello friend, मैं हूं Wasim Malik और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल Rashid ki business ideas. जो भाई इस चैनल पे नए आए हैं उनसे कहेंगे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में बनी बेल आइकन की घंटी को भी ज़रूर दबा लें ताकि आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो आज मैं मंगलाहाट मंडी में हूं और यहां पर भैंस का वीडियो कवर कर रहा हूं। ये मंडी सप्ताहिक है, प्रति एक मंगलवार को लगता है। बिहार के जहानाबाद डिस्ट्रिक्ट से इस मंडी की दूरी 25 किलोमीटर है। कुर्था और किंजर के बीच में ये मंडी लगता है। तो चलिए इसी भैंस से स्टार्ट करते हैं। काफ़ी अच्छी भैंस है और बहुत ही शानदार, इसमें कोई ए, कमी नहीं रहनी चाहिए तारीफ़ में। और आप लोग लाइक ज़रूर करें। वीडियो के भावनाओं में खोने से पहले हमारे वीडियो को लाइक कर दें। आप लोगों के लिए इस तरह की वीडियो मैं लेकर आता रहता हूं, तो लाइक ज़रूर किया करें। बहुत आत्मविश्वास बढ़ता है लाइक देखने के बाद। और जो नए भाई आए हैं इस चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। देख पा रहे हैं भैंस काफ़ी अच्छी है और मुर्रा जैसा इसका बॉडी का बनावट देखने को मिल रहा है। थनों की भी बनावट देख पा रहे हैं आप, काफ़ी अच्छा थन बनाकर रखी है। लेवटी का गैप भी काफ़ी हद तक ठीक ठाक है। देख सकते हैं कितना दूरी है दोनों लेवटी के गैप में। तो सींग वगैरह भी छोटा है। तो अब इसके प्राइस के ऊपर में आएंगे, उससे पहले दांत के बारे में बता दूं तो दांत में ये मिल चुकी है भैंस। और दूध की कैपेसिटी की अगर बात की जाए तो इसके नीचे 9 लीटर दूध की कैपेसिटी बताई जा रही है। और डिमांड की अगर बात की जाए तो इस भैंस का पचहत्तर हज़ार रुपये डिमांड किया जा रहा है। और बच्चा इसके नीचे फीमेल है, यानी कांड़ी बच्चा है। तो बच्चा भी छोटा सा और ब्याह कर अभी 8 से 9 दिन हो रहा है, जैसा कि इनके ऑनर का कहना है। तो भैंस काफ़ी पसंद आई मुझे। इस तरह की भैंस मुझे बहुत कम देखने को मिलती है मंडियों में। हाइट भी ठीक ठाक है और पीछे का इसका गुलाई देख सकते हैं, काफ़ी बढ़िया है। इसके हड्डी का चौड़ाई जो है काफ़ी शानदार और नीचे की तरफ से फिर गुलाई भी बढ़िया है। तो आगे बढ़ेंगे, कोशिश करते हैं कि इसी तरह का भैंस और भी मंडी में आप लोगों के लिए कवर किया जाए। इस भैंस का आप डिटेल देना चाहेंगे, जो कि ये भैंस बिक चुकी है और बिके हुए भैंस या गाय का आप लोग डिटेल जानना भी चाहेंगे और मैं बताना भी चाहूँगा। तो पूरी वीडियो में अंत तक बने रहें ताकि पूरी जानकारी आपको समझ में आ सके। सबसे पहले तो मैं ये बताना चाहूँगा, जो फर्स्ट ऑनर इस भैंस के थे उन्होंने क्या डिमांड किया इस भैंस का और कितना दूध की कैपेसिटी बताई। तो दांत में ये भैंस मिल चुकी है और दूध की कैपेसिटी 11 लीटर बताई गई थी इस भैंस के नीचे और डिमांड पचपन हज़ार रुपये किया गया था इस भैंस का। लेकिन जो भाई ख़रीदे हैं, यानी जो सेकंड ऑनर इस भैंस के हुए, उनका कहना है कि ये दोनों टाइम में साढ़े आठ से नौ लीटर दूध करेगी और इस भैंस को उन्होंने इकतालीस हज़ार में परचेस किया है। तो फोर्टी वन थाउजेंड में ये भैंस सेल आउट हो चुकी है। बच्चा इसके नीचे काला बच्चा जो कि देख पा रहे हैं आप। तो भैंस काफ़ी अच्छी है ये भी और बिकी हुई भैंस है। तो कोशिश होती है कि बिका हुआ जो भी भैंस या गाय हो उसका भी प्राइस बताया जाए, लेकिन हर वीडियो में ये पॉसिबल नहीं हो पाता है। तो इसीलिए आपको हर वीडियो में बिका हुआ माल का प्राइस भी नहीं बताया जाता है। तो ये बच्चा जो कि काला बच्चा मैंने बताया आपको।
आगे बढ़ेंगे, कुछ और भी भैंस है मंडी में तो उसका भी डिटेल देना चाहेंगे। और एक ये भैंस जो कि ये भी भैंस काफ़ी अच्छी है और कोशिश यही होती है कि आप लोगों को मंडी से अच्छी से अच्छी भैंस और गाय का वीडियो दिखाया जाए। तो पूरी डिटेल में इस भैंस के बारे में भी जानकारी देंगे कि क्या इसका डिटेल है। घुमाकर भी दिखाया जा रहा है, थोड़ा सा थन वगैरह देख लिया जाए इस भैंस का क्या थन है, देख सकते थन तो काफ़ी बढ़िया बना कर रखी है और दांत में ये भैंस भी मिल चुकी है। और अगर डिमांड की बात की जाए तो इस भैंस का बावन हज़ार रुपये डिमांड किया जा रहा है, यानी फिफ्टी टू थाउजेंड इसका डिमांड रखा गया है इनके ऑनर की तरफ से। थन भी देख सकते हैं, काफ़ी बढ़िया बना कर रखी है और दांत में मिली हुई भैंस जैसा कि मैंने आपको बताया, बच्चा इसके नीचे काड़ा है और दूध की कैपेसिटी इस भैंस के नीचे जो बताई जा रही है इनके ऑनर की तरफ से, वो दोनों टाइम में नौ लीटर बताई जा रही है। बच्चा थोड़ा सा दुबला है, देख सकते हैं। तो ये भैंस की डिटेल आपने जानी। अब इस भैंस का डिटेल देना चाहूँगा जो कि प्रेग्नेंट भैंस है और पीछे से थन वगैरह भी कवर करेंगे। सींग एक थोड़ा सा डैमेज है, शायद झगड़ा वगैरह करने में टूट गया हो या कोई और रीज़न रहा हो। खैर बात करेंगे इसके डिटेल पे कि इसका क्या डिमांड किया जा रहा है, कितने दांत पे है। उससे पहले एक बार थन का वीडियो कवर कर लेंगे कि कितना थन बना कर रखी है और बच्चा देने में इसका क्या समय बच रहा है। तो देख सकते हैं थन, और एक बार बढ़ाकर भी दिखाने के लिए इनके ऑनर को कहा गया है, तो थोड़ा सा भैंस को भी बढ़ाकर दिखाया जाएगा ताकि थन वगैरह थोड़ा सा समझ में आ जाए कि क्या थन बनाकर रखी है। देख सकते हैं थनों की बनावट। दांत में ये भैंस मिली हुई है और बच्चा देने में अभी लगभग 28 से 30 दिन का समय बताया जा रहा है। डिमांड की अगर बात की जाए तो इस भैंस का जो डिमांड किया जा रहा है सत्तावन हज़ार रुपये डिमांड रखा गया है इनके ऑनर की तरफ से। तो भैंस ये भी अच्छी है और ब्याने के बाद लगभग मेरे हिसाब से ये भैंस को भी दोनों टाइम में नौ से दस लीटर दूध करना चाहिए, क्योंकि अभी एक महीना प्लस का समय बचा हुआ है बच्चा देने में और भी थन बनाएगी। तो एक ये भैंस, इसका भी डिटेल देना चाहेंगे और उसके बाद फिर एक दो भैंस का और वीडियो कवर करना चाहेंगे। बने रहें हमारे साथ। तो भैंस थोड़ा सा हाइट में कम है लेकिन लेंथ ठीक ठाक है और थोड़ा सा खूबसूरती के मामले में भी कमी इस भैंस में देख पा रहे होंगे आप लोग। थन भी दिखाना चाहेंगे, देख सकते हैं थन आगे की तरफ ले जा रहे हैं इनके ऑनर। तो इस भैंस का अब डिमांड भी बताना चाहूँगा। उससे पहले दांत में मिली हुई है और डिमांड की अगर बात की जाए तो मात्र इस भैंस का उनचालीस हज़ार रुपये डिमांड रखा गया है। दूध की कैपेसिटी इस भैंस के नीचे सात लीटर दोनों टाइम में बताई जा रही है। लगभग मान के ये चलना है कि दोनों टाइम में पाँच लीटर के आसपास ये दूध करेगी भैंस। बच्चा इसके नीचे काड़ा है जो कि देख पा रहे हैं बच्चा भी, और लगभग ब्याह कर इसको दो महीना प्लस हो गया है। तो एक ये भैंस और ये आखिरी भैंस होगी और इसके बाद फिर वीडियो को अंत करेंगे।
माँ के पीछे बच्चा भी जा रहा है, देख सकते हैं। पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि माँ को बच्चे से कितना ममता होता है, तो बच्चे को भी माँ से ममता कहीं कम नहीं होता है। दोनों ही एक दूसरे के लिए प्यारे होते हैं। खैर, अब डिटेल जानते हैं इस भैंस की कि कितना इसका डिमांड रखा गया है इनके ऑनर की तरफ से और क्या दूध की कैपेसिटी है, तो पूरी डिटेल में जानकारी देंगे। सबसे पहले दांत के बारे में ही बात करेंगे तो दांत में ये भैंस भी मिल चुकी है और डिमांड की अगर बात की जाए तो इक्यावन हज़ार रुपया इस भैंस का डिमांड रखा गया है। और अगर दूध की कैपेसिटी की बात की जाए तो इसके नीचे साढ़े आठ लीटर दूध की कैपेसिटी बताई जा रही है। बच्चा इसके नीचे फीमेल है, यानी काड़ी बच्चा। एक बार करीब से दिखाना चाहेंगे, बच्चा काफ़ी खूबसूरत लग रहा है, देख सकते हैं, तो बहुत ही शानदार। तो अब वीडियो को करेंगे अंत। वीडियो कैसा लगा ये हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर करना ना भूलें और अगर चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। Thank you for watching.